फिर विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे परिमेय संख्या। जो बच्चे class9th के और 10th के हैं उनके लिए परिमेय संख्या जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, आपको अच्छे से पूरा परिमेय संख्या के बारे में जानकारी मिल जाएगी। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। परिमेय संख्या, इसको इंग्लिश में बोलते हैं rationalnumber. इसका डिफिनेशन होता है ऐसी संख्याएं जिन्हें पी बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके परिमेय संख्या कहलाती हैं, जहां पी और क्यू दोनों पूर्णांक हैं तथा क्यू नहीं है जीरो। मतलब इसका यह क्या, यानी ऐसी संख्या जिसको बटे के रूप में नीचे ऊपर लिख सकते हैं, और पी और क्यू क्या होना चाहिए, पूर्णांक। पूर्णांक का मतलब यह होता है या तो संख्या प्लस में हो या तो माइनस में, या क्या हो जीरो, और क्यू नहीं हो जीरो, यानी नीचे वाला वैल्यू कभी जीरो ना हो। जैसे सात बट्टे पाँच, तीन बट्टे दो, जीरो बट्टे आठ, तीन बट्टे पाँच। अब इसमें आप ध्यान देंगे जितना पी और क्यू है, यानी ऊपर वाली संख्या और नीचे वाली संख्या या तो प्लस में है या तो क्या है माइनस है या क्या है जीरो। लेकिन आपको ध्यान देना है कि नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। देखिए नीचे यहाँ ऊपर जीरो अगर नीचे हो जाता तो परिमेय संख्या नहीं होता, ठीक है। तो पूर्णांक का मतलब ये होता है कोई संख्या प्लस में हो या माइनस में हो या क्या हो जीरो, उसी को बोलते हैं पूर्णांक। और हमेशा ध्यान देना नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। तो ये छोटा बेसिक, बेसिक है और छोटा छोटा आप लोग जानते नहीं। इसके अलावा भी कुछ ऐसी भी संख्याएं होती हैं जिनको बच्चे लेके कन्फ्यूजन रहते हैं वो परिमेय होगा कि नहीं। जैसे मान लीजिए हम कह दें, कुछ पॉइंट को आपको ध्यान देना, ठीक है। मेन वही जो एग्जाम पेपर में आता है आप गलती करते हैं। जैसे मान लीजिए जीरो बट्टे एक, ठीक है, तो ये परिमेय संख्या होगा, लेकिन अगर हम यहीं पे लिख दें एक बट्टे जीरो तो ये परिमेय संख्या नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये पी बट्टे क्यू के रूप में है, लेकिन नीचे क्या हो गया है जीरो, और नीचे क्यू का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस नाते यह परिमेय संख्या है या परिमेय संख्या नहीं है। कभी कभी पूछा जाता है बताइए क्या जीरो एक परिमेय संख्या है, जीरो एक परिमेय संख्या है, तो लिखेंगे हाँ जीरो एक क्या है परिमेय संख्या है। जीरो को आप जीरो बटे एक, जीरो बटे दो, जीरो बटे तीन कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए जीरो बटे दो लिख देंगे तब भी इसका वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो ही होगा। किसी भी संख्या का अगर जीरो में डिवाइड किया जाता है तो आंसर हमेशा क्या आएगा जीरो ही आएगा, ठीक है। और जीरो में किसी संख्या से डिवाइड किया जाएगा तो क्या चीज़ है वो परिभाषित नहीं है। जैसे मान लीजिए तो इसका इसमें भाग देंगे तो जीरो आ जाएगा, लेकिन जीरो से दो में भाग दिया जाएगा तो ये भाग नहीं जाएगा, यानी परिभाषित नहीं, इस नाते ये न परिमेय संख्या होगा तो कुछ भी होगा, ठीक है। तो ये परिमेय संख्या के अंतर्गत नहीं आएगा, लेकिन ये परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा, इसको आपको ध्यान देना है। और जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे लिख दें बताइए सेवन परिमेय संख्या है कि नहीं, तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सेवन कैसे परिमेय संख्या, तो बटे के रूप में नहीं, लेकिन सेवन को हम क्या लिख सकते हैं सेवन बटे एक, यानी एक का किसी संख्या में भाग देंगे तो आंसर कितना, तो संख्या स्वयं आता है। इस नाते पी बाई क्यू के रूप में भी हो गया, इस नाते ये सात क्या है सात बटे एक के क्या है बराबर है, तो सात भी क्या है एक परिमेय संख्या है। उसी प्रकार से माइनस तीन, माइनस तीन को आप क्या लिख सकते हैं, माइनस तीन बट्टे एक। अब बट्टे के रूप में हो गया है, एक का तीन में भाग देंगे तो संख्या तीन ही आएगा। इस नाते ये सब क्या है, परिमेय संख्या है। अब कभी कभी इस तरीके से भी दे देता है, कड़ी में चार, बताइए परिमेय संख्या है कि नहीं। तो कड़ी में चार का जो वर्गमूल होता है कितना होता है, दो होता है, और दो को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो बट्टे एक। इस नाते कड़ी में चार जो है परिमेय संख्या होगा, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। कड़ी में नौ है तो ये भी परिमेय संख्या होगा। कड़ी में नौ यानी नौ किसका वर्गमूल है, तीन का। तीन को क्या लिख सकते हैं, तीन बट्टे एक। इस नाते ये परिमेय संख्या है। तो इस चीज़ को आपको छोटा छोटा चीज़ इसको आपको ध्यान देना, ठीक है। ये नाइन्थ और टेंथ के बच्चे के लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो है, ठीक है, ध्यान से जरूर देखिएगा। और इसी तरह दे देता है, जैसे मान लीजिए बताइए पाई, इस तरह पाई है ना, पूछेगा पाई परिमेय संख्या है कि अपरिमेय संख्या, तो पाई का वैल्यू क्या होता है, बाईस बटे सात, इसका वैल्यू होता है बाईस बटे सात। तो जब पाई इस तरीके से लिखा रहेगा तो परिमेय संख्या नहीं होगा, यह क्या कहलाएगा, अपरिमेय संख्या। क्या कहलाएगा, अपरिमेय। लेकिन जहाँ पे बाईस बटे सात लिखा रहेगा तब उसको क्या कहेंगे आप, परिमेय। क्या कहेंगे, परिमेय संख्या। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पेपर में पूछता है, आप इस चीज़ को ध्यान देंगे, ठीक है। तो जब पाई लिखा रहेगा तो कहेंगे अपरिमेय, लेकिन जब बाईस बटे सात रहेगा तो उसको क्या कहेंगे, परिमेय। अंडर रूट नौ रहे, अंडर रूट चार रहे, और एक है अंडर रूट एक, अंडर रूट एक भी क्या है, एक परिमेय संख्या है। अंडर रूट एक का स्क्वायर कितना होगा, एक, एक, एक होता है इसका वर्गमूल, और एक को एक बट्टे एक लिख सकते हैं, इस नाते परिमेय संख्या है। और उसके बाद यह हो गया, उसके बाद जीरो वाला पूछता है, जीरो बताइए जीरो परिमेय संख्या है कि नहीं, ठीक है। तो जीरो भी एक परिमेय संख्या है, और इस तरह दे देता है। अगर इस तरीके से रहेगा तो परिमेय संख्या होगा, इस तरीके से रहेगा तो परिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है। और इसके अलावा भी आपको परिमेय संख्या के बारे में हम बता दें, परिमेय संख्या का जो मानक रूप होता है, यानी Rationalnumber का मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म, यानी जो ऊपर वाली संख्या और नीचे वाली संख्या उसका अगर एच सी एफ एक आएगा तो वह मतलब मानक रूप में आएगा, ठीक है। यानी दो और तीन का एच सी एफ निकालेंगे, अगर एक आएगा तो परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा। अब देखिए पाँच बट्टे हम दस लिख दिए हैं, तो देखने तो परिमेय संख्या है, लेकिन इसका मानक रूप नहीं। मानक रूप क्या होगा, पाँच एक कम पाँच होता है, पाँच दूनी दस, यानी एक बट्टे दो इसका मानक रूप होगा। क्योंकि पाँच और दस का एलसीएम निकालेंगे तो कितना आएगा एच सी एफ इसका, पाँच आएगा। कितना आएगा, पाँच। इस नाते इसका ये मानक रूप क्या होगा, यह होगा, ठीक है। तो यानी ऐसी संख्या जिसका मतलब जो बट्टे में दिया है, जिसका एच सी एफ एक आता है, वही उसका मतलब मानक रूप होता है परिमेय संख्या में, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। तो आप परिमेय संख्या के बारे में अच्छे से जान गए हैं, परिमेय संख्या का डिफिनेशन था। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।